Welcome back to my another blog video and very good evening to all. तो आज मैं आप लोगों से अपना इवनिंग का रूटीन शेयर करने वाली हूँ। तो इस समय बज रहा है पाँच और हस्बैंड आज घर आ चुके हैं। वैसे नॉर्मली हमेशा छः बजे आते हैं, लेकिन आज बहुत टाइमली आ गए हैं। तो बस अभी बन रही है चाय, और इवनिंग में तो जब तक चाय ना पियो ना, उसके बाद तो उससे पहले तो कोई रूटीन स्टार्ट ही नहीं होता है। तो बस ये मेरे साथ है, मैं जब तक चाय नहीं पीती हूँ ना, मैं शाम के कोई काम स्टार्ट ही नहीं कर पाती हूँ। कहते हैं ना एक किक चाहिए होती है, तो यस कि वो मेरी चाय है जो मुझे किक दिलाती है, उसके बाद ही मैं सारी चीज़ें कर पाती हूँ। तो बस अभी हो गई है यहाँ पे चाय रेडी, तो अभी चलते हैं और चाय पीते हैं। और चाय के साथ ज़्यादा कुछ नहीं, मैं खस्ते ले लेती हूँ जो मैंने घर पे बनाए हैं, उसकी रेसिपी मैं ज़रूर से आपके संग शेयर करूँगी। तो अभी हम बस चाय पीते हैं और चाय के साथ हमारी चाय पे चर्चा चलती है। पूरे दिन ऑफिस की सारी बातें हस्बैंड शेयर करते हैं, मैं पूरे दिन बताती हूँ बच्चों ने क्या किया और बहुत सारी बातें। तो ये आधा घंटे का टाइम ना हम लोग का काफ़ी अच्छा वाला टाइम होता है। तो अभी बज रहा है सात और बच्चे अभी नीचे घूमने चले गए हैं। तो अभी यहाँ पे मैं मैंने पूजा करी है और मैंने पूरे घर में ध्वनि दी है। ये ध्वनि देने के बाद ना मैं अभी जाती हूँ एक भाभी के पास, कॉज मुझे बहुत टाइम से उनके पास जाना था तो मैं जा नहीं पा रही थी। और इन्होंने ना बहुत सुंदर घर सजाया है, मैं कभी ज़रूर से पूरा घर दिखाऊंगी। और ये है इनकी बेटी, बहुत क्यूट है। तो अभी बस मैं इनसे थोड़ी देर के लिए मिलने आई थी, तो बस मिल के अब चलती हूँ घर और फिर बनाते हैं अपना डोसा। और, और डोसा तो मेरे घर में बच्चों को इतना ज़्यादा पसंद है ना, तो आज मैं बहुत टाइम के बाद डोसा ट्राई करने वाली हूँ और बहुत अच्छा बनता है, घर के बहुत बेटर होता है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे नारियल तोड़वा लिया है, तो बस इससे बनाएंगे हम चटनी और इस चटनी को मैं बहुत अच्छे से स्टोर भी करूँगी। तो मैं अपनी फुल रेसिपी आप लोगों के संग शेयर करूँगी। बच्चे अभी जा रहे हैं नीचे पार्क में, तो अभी एक घंटा नीचे पार्क में ही खेलेंगे। और ये डेली का रूटीन है, जब तक वो नीचे नहीं जाते ना, पार्क में नहीं जाते, तब तक उनको सुकून ही नहीं पड़ता है। तो बस अभी आ गए हैं, तो अभी मैं ये जो सारा सामान हस्बैंड लेकर आए थे, तो पहले मैं ये सारी चीज़ें लगा लेती हूँ। और यहाँ पे पनीर, दही और ये करी पत्ते का जो डोसे का बैटर आता है ना, आ, मैं यहाँ उससे डोसा बनाने वाली हूँ। तो अभी बस मैं सारी चीज़ें करके रख रही हूँ, कॉज नहीं तो जब तक स्लैब भरा हुआ होता है ना, कुछ करने का मन ही नहीं करता है। तो अभी मैंने सारी चीज़ें, दही हस्बैंड लाए थे, दही करके रखा है और यहाँ पे पनीर वगैरह करके रखा है। और एक चीज़, अगर आप लोग पनीर नहीं खाते हो ना तो खाना शुरू कर दो, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारी बॉडी के लिए प्रोटीन। या तो प्रोटीन पाउडर वगैरह भी ले रहे हो तो उससे भी काम, वो तो बहुत ही अच्छा है, और अगर नहीं ले रहे हो ना तो ज़रूर से खाया करिए पनीर। और यहाँ पे हस्बैंड छांट के लेकर आए हैं लहसुन। मेरे घर में इतना बड़ा बड़ा लहसुन आता है, ये स्पेशली पता है कोई एक शॉप है जो इतना बड़ा बड़ा लहसुन देते हैं, और इसकी मतलब एक कली अच्छी खासी बड़ी है, और इससे ना एक भी डाल दोगे ना आप तो अच्छा खासा लहसुन निकल आता है। और ये देखिए, और इतने सुंदर लगते हैं ये, बिल्कुल अलग अलग पीसेस होते हैं। मेरी इवन मतलब मेरे पास जो भी आता है ना सब यही बोलते हैं ऐसा लहसुन कहाँ लेकर आए, हमारा वाला तो लेकर नहीं आता है। लेकिन पता नहीं एक कोई शॉप है पर्टिकुलर तो ये उसी से लेकर आते हैं। और ये वाले लहसुन ना चटनी वगैरह बनाने में बहुत ही अच्छे रहते हैं।
और यहाँ पे जो नींबू आए थे ना, इनको मैं थोड़ा सा बटर पेपर में रैप करके रख रही हूँ। आप किसी भी न्यूज़पेपर वगैरह में भी रैप करके रख सकते हो। इससे क्या होगा ना, नींबू ख़राब नहीं होते हैं और काफ़ी लंबे टाइम तक रहते हैं। एक्चुअली में अभी ठंड हो रही है तो अभी इतना फ्रिक्वेंटली हम लोग नींबू नहीं लेते हैं क्योंकि गले में खरांसे वगैरह पड़े हैं। मेरे साथ तो यही इशू है, अदरवाइज़ तो मैं बहुत नींबू खाती थी, दिन का तीन चार तो मैं खा लेती थी। तो अभी बस जब नीड होगी तो हम इसमें से निकाल लेंगे। तो ये काले भी नहीं पड़ते हैं और जो स्पॉट्स आ जाते हैं वो भी नहीं पड़ते हैं। तो चलिए आज कर लेते हैं अभी सांभर की तैयारी। तो मैंने यहाँ पे लौकी, गाजर, मैं ज़्यादा सब्जियाँ नहीं डालती हूँ कॉज मेरे बच्चे ना मतलब अभी गाजर भी मैं आज डाल रही हूँ वरना वो खाते ही नहीं है। मैं इसको भी मैश कर दूंगी ना तो पता नहीं चलेगा उनको, मैं इस तरीके से उनको सब्ज़ी खिला दूंगी। लेकिन वैसे सांभर एक ऐसी चीज़ है ना, इसमें बहुत सारी सब्जियाँ डालो बस मज़ा आता है। इस तरह से सारी सब्जियां खा भी लेते हैं। लेकिन मेरे संग बहुत प्रॉब्लम है, बच्चे ना छोटे छोटे सा देख के भी बस इसको अवॉइड करते हैं कि नहीं नहीं नहीं। तो मैं सोचती हूँ कि कुछ ना खाने से तो अच्छा है कि कुछ खा लें, एटलीस्ट लौकी तो खाएंगे ना, वैसे तो खाने से रहे लौकी। तो अभी बस मैंने यहाँ पे एक रफली चॉप कर लिया लौकी को। और अब डालते हैं अरहर की दाल, आधी कटोरी अरहर की दाल, और इसमें लौकी वगैरह मैंने डाल दिया, लौकी और गाजर मैंने इसमें डाल लिया। अभी दाल को धुल लिया है तो लौकी और ये जो गाजर थी इसको भी धुल के मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो अभी मैं इसको सिंपल बॉईल करूँगी, इसमें पानी डालेंगे जितना भी अच्छे से एक सांभर बन जाएगा उसके अकॉर्डिंग पानी डालेंगे, और कम रहेगा तो हम बाद में पानी ऐड कर सकते हैं। और सिर्फ हल्दी और नमक डाल के मैं इसको छोड़ दूंगी। और अदरक तो मेरी मस्ट है, मैं कोई भी सब्ज़ी बनाऊं चाहे वो साउथ इंडियन हो या नॉर्थ इंडियन, मैं ज़रूर से अदरक डालती हूँ, ये मेरा अपना ही फ्लेवर रहता है। तो ठंड आ रही है ना तो अदरक का तो अलग ही फ्लेवर आने वाला है। तो बस अभी मैंने रख दिया है ये सांभर गैस पे और इसको होने में आधा घंटा लग जाएगा। स्लो गैस पे ही बनाऊंगी थोड़ा सा तो फ्लेवर अच्छे आते हैं। तो अभी आलू भी मैंने बॉयल होने रख दिया है, तो ये मेरे काम दोनों होते रहेंगे। तो अभी हम एक काम और कर लेते हैं, हम कर लेते हैं चने की दाल को भून लेते हैं, कॉज हमें बनानी है चटनी। तो ये चने की दाल या फिर चना आपके पास भुने भुने चने जो मार्केट में मिलते हैं ना वो भी ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास भुना हुआ चना नहीं था तो मैं यहाँ पे चने की दाल ले रही हूँ और उसको हल्का सा घी डाल के इसको रोस्ट कर लूँगी, बहुत हल्का हल्का लाइट ब्राउन जो हो जाएगा। तो ये रोस्ट हो गया है, आप इसको निकाल लेते हैं प्लेट में, ठंडा करने का वेट करेंगे। ठंडा होने के बाद ही ब्लेंड करेंगे सब चीज़ें, वरना दही फट जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे हम चटनी बनाएंगे, चने की दाल, दही, कोकोनट, पूरा एक कोकोनट लिया है मैंने, अदरक ज़रूर से लीजिएगा, लहसुन भी ले सकते हैं, आपकी चॉइस है, और तीन हरी मिर्च मैंने ली है।
तो बस इसको सब डाल के ब्लेंड कर लेंगे। अभी मेरे आलू भी तैयार हो गए हैं, गर्म हो गए। तो अभी इसको ब्लेंड कर लिया है। तो देखिए ये वाली चटनी का टेक्सचर आया है। मैंने पूरा कोकोनट ले लिया था क्योंकि मुझे कोकोनट की चटनी बहुत पसंद है। तो चलिए अभी छौके की तैयारी कर लेते हैं। तो छौके में मैं करी पत्ता नहीं डाली हूँ, डाला है मैंने, बिकॉज़ मेरे बच्चे नहीं खाते हैं। अगेन मेरे संग बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो अभी मैंने सिर्फ तड़के वाली जो लाल मिर्च होती है वो और राई डाल के ही लगाया है।
बट
इससे भी बहुत अमेजिंग फ्लेवर आता है क्योंकि मेरा मोटो बच्चों को खिलाना है। तो अभी देखिए क्या कलर लग रहा है, बहुत सुंदर ये चटनी लग रही है, आप देख सकते हो, you can see. तो अभी मेरी चटनी हो गई है रेडी और ये चटनी मैं अभी इसको स्टोर करके तीन से चार दिन आराम से चला सकती हूँ। और बस उसके बाद अभी इधर सांभर भी रेडी हो गया है। तो यहाँ दो बड़े चम्मच मैंने सांभर मसाला डालूंगी और अभी थोड़ा सा थिक हो रहा है तो अभी इसमें हम अपनी मतलब जितना पतला सांभर चाहिए ना उतना हम इसमें पानी डालेंगे।
और थोड़ा सा पानी मैंने इसमें
और ऐड कर लिया था। उसके बाद मैंने इमली इमली का रस निकाल के डाला है। इमली तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना तो सांभर का फ्लेवर ही नहीं आता है। उसके बाद मैंने सिंपल राई और मिर्च से छौंका लगा दिया सांभर में, बहुत टेस्टी आता है। और आप चाहें तो उसमें करी पत्ता डालेंगे ना तो और ज़्यादा फ्लेवर आएगा। तो अभी इधर मैं आलू तैयार करती हूँ इसी के लिए। तो बस यहाँ पे मैंने सरसों का तेल, राई लिया है, हल्दी लिया है और बस इसको हल्का सा भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है वरना तो ये काला ही पड़ जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे आलू डाला और बस ये आलू तो सिंपल भी खाओ ना बहुत टेस्टी लगते हैं। और इसको अच्छे से मैश कर दिया है और थोड़ा सा अच्छे से भूनेगा, जितना भूनेंगे ना थोड़ा सा कढ़ाई में वो उतना ही अच्छा फ्लेवर देगा। कई बार क्या होता है हम ज़्यादा भूनते नहीं है ना तो फ्लेवर भी ज़्यादा अच्छा नहीं आता। उसके बाद जब सब अच्छे से मैश हो जाएगा ना उसके बाद मैं ऊपर से नमक डालूंगी ना तो जो ऊपर से नमक की क्रंचीनेस जो होती है ना, मुझे हाँ मुझे नमक क्रंच लगता है, बहुत यम लगता है। तो ये मेरा डोसा तवा है जो मैंने धनतेरस पे लिया था, इसका मैं आज उद्घाटन करने वाली हूँ, तो बनाने वाली हूँ इस पर आज डोसा। और ये करी पत्ते वाला बैटर है, करी पत्ते का डोसे का बैटर आता है मार्केट में, बहुत इजीली अवेलेबल है। और भी कई सारे ब्रांड्स होंगे बट मैंने ये वाला ही ब्रांड यूज़ किया है तो और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। इसे आप इडली उपमा वगैरह भी बना सकते हो, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी हैं। और सबसे अच्छी चीज़ कि इसमें जिप लॉक है, जितना यूज़ करना है आप उतना ले सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने डोसे तवे पे हल्का सा घी लगाया है और घी नहीं भी लगाओगे ना तो भी बन जाएगा, बिकॉज़ ये डोसा तवा इतना ज़्यादा स्लिपरी होता है ना कि कुछ भी आप डालोगे एकदम से अलग हो जा रहा है। लेकिन मैं बच्चों के लिए बनाती हूँ ना तो मैं थोड़ा सा अच्छे से घी, मतलब मैं घी डालना प्रेफर करती हूँ। आप तो जानते हो ना हम माएँ कैसी होती हैं, हमें लगता है कि बच्चा बस घी और ये सब चीज़ें अच्छे से खाए, तो उसमें से मैं भी एक हूँ। तो यहाँ पे बस मैंने बैटर को थोड़ा सा पानी डाला था, आ, अपनी थिकनेस के अकॉर्डिंग मैंने डाल लिया था। आपकी मन है तो पानी डालिए, नहीं तो नहीं। बस यहाँ पे डाल के अच्छे से स्प्रेड कर दिया। उसके बाद आलू लगाया। मैंने ज़्यादा बड़ा डोसा नहीं बनाया है कॉज मुझे थोड़े से छोटे छोटे पसंद है, कॉज मुझे चलाने में दिक्कत नहीं होती है। लेकिन हाँ, बच्चों ने बहुत इंजॉय किया, मेरे दोनों बेटे बड़ी खुशी से खाया। और मेरे संग एक प्रॉब्लम हो गया, जब मैं हस्बैंड का रिएक्शन लेना बिल्कुल भूल भूल क्या गई, मेरा बैटरी डिस्चार्ज हो गई थी तो मैं कुछ भी नहीं ले पाई। तो सबको डोसा खिलाने के बाद मैं फाइनली यहाँ खाने बैठी हूँ, बट बहुत टेस्टी बना है लिटरली। और सबसे अच्छी चीज़, आप ये जितना बैटर लोगे ना, इसमें चार लोग प्रॉपरली खा सकते हैं। इसमें शायद चौदह या पंद्रह डोसे आराम से बनेंगे जो पतले वाले होते हैं। आप शायद पूरा पूरा फुल बनाओगे ना, जितना बड़ा ये डोसा तवा है उतना आ, बन सकते हैं आराम से, बारह तो बन ही जाएंगे। तो अभी मैं इस डोसे तवे को बिल्कुल अच्छे से साफ़ करके दो दो बार पानी वगैरह से पोंछ के ही मैं रख रही हूँ, क्योंकि वॉश करने से तो ये ख़राब ही हो जाएगा। तो अभी बस मैं इसको रखती हूँ। और अब मेरा सबसे इम्पॉर्टेंट काम जो मेरे लिए मॉर्निंग में बहुत हेल्प करता है, किचन क्लीनिंग, क्योंकि नाइट नाइट के टाइम पे ना अब तक क्लीनिंग नहीं करो तो सुबह के टाइम तो बहुत ज़्यादा मैस हो जाता है, कुछ भी अपनी जगह पे मिलेगा ही नहीं और वो बहुत इरिटेटिंग होता है। कॉज सुबह सुबह आप इतना नींद में होते हो ना, तो आपको लगता है बस कोई भी चीज़ है ना एकदम से हाथ में आ जाए, जो चीज़ चाहें, और फिर वो होता नहीं है। तो किचन का जितना भी मैस है मैं रात में ही क्लीन करके सोती हूँ, क्लियर करके सोती हूँ, तो मेरे को थोड़ा सा इजी हो जाता है। और मैं रात में आलू वगैरह बॉईल भी कर देती हूँ बच्चों के लिए, अगर कुछ मॉर्निंग में आलू वगैरह का बनना होता है। तो अभी मैं पूरा स्लैब बहुत अच्छे से क्लीन कर दूंगी, इतना क्लीन कि मेरा चेहरा दिखने लगे। यस <laughs> मेरे को आदत है, मतलब अच्छा लगता है थोड़ा सा ये क्लीन क्लीन हो तो सारा मैस मतलब साफ साफ सा अच्छा लगता है। मॉर्निंग में उठ के ना खुशी खुशी सी होती है, और कभी कभी नहीं होता है ना तो बड़ा लगता है हे भगवान क्या हो गया है, फिर तो मैं पूरा दिन इरिटेट ही रहती हूँ। तो बस यहाँ पे हो गया है पूरा किचन चकाचक। तो अभी मैं थोड़ा सा आलमंड्स भिगो देती हूँ यहाँ पे, कॉज मॉर्निंग में सोक्ड आलमंड्स ही खाते हैं हस्बैंड और मैं, बच्चे तो नॉर्मल वाला खाते हैं, वो सोक्ड नहीं खाते। तो अभी यहाँ पे आलमंड्स भिगो दिया है। और मैंने साथ ही साथ ना यहाँ पे बॉटल्स भी फिल करके रख देती हूँ, जिससे मॉर्निंग में फटाफट से जिस पानी वगैरह पीना हो ना तो एकदम से बस निकालो, फिल्टर से निकालने का झंझट ही नहीं। तो बस ये मैंने यहाँ पे बॉटल अच्छे से साफ़ करके इसको रख दूँगी। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे बच्चों का दूध भी तैयार कर दिया है, हल्दी वाला दूध मैं यही दे रही हूँ, रोज़ मैं यही देती हूँ सुबह शाम बिल्कुल। अब तो उनको भी हल्दी वाले दूध की आदत हो गई है। तो ये हो गया मेरा हल्दी का दूध तैयार, बच्चों को दे दिया और अब बच्चे सो गए हैं। तो बस होगी अब किचन की लाइट ऑफ और मॉर्निंग में किचन में सुंदर सुंदर मिलने वाला है। तो बस इसके बाद मेरा होता है स्किन केयर वाला रूटीन शुरू। तो मैं नाइट के टाइम पे ज़रूर से स्किन केयर करके सोती हूँ, उसके बिना तो मैं नहीं सो सकती क्योंकि मुझे स्किन से बहुत ज़्यादा प्यार है। तो अभी बस मैं आज काफ़ी एग्जॉस्ट थी तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं, फेस वॉश मैंने ब्रश वाले फेस वॉश से किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे टोनर लगा रही हूँ विटामिन सी वाला, बहुत अच्छे से टोन करती हूँ मैं, मतलब मेरा ये टोनर शायद एक महीना या डेढ़ महीने ही चलता है, नहीं तो अगर कोई हल्का फुल्का यूज़ करेगा ना तो मेरे हस्बैंड का तीन महीने चलता है।
तो यहाँ पे बस मैंने टोनर यूज़ किया है, उसके बाद मैं यहाँ पे फेस ऑयल यूज़ कर रही हूँ और बस इसको हल्का हल्का स्प्रेड करूँगी। ये काफ़ी हद तक ना स्पॉट्स जो हैं और पिगमेंटेशन है उसको काफ़ी हद तक कम करता है। तो बस मैंने यहाँ पे ऑयल लगा लिया, उसके बाद उसको ऐसे ही छोड़ के मैंने यहाँ पे मॉइस्चराइज़र लगा लिया है और मैं थोड़ा सा मसाज करूँगी, बिकॉज ज़्यादा मसाज करने का भी मन नहीं हो रहा है आज, बस ऐसे ही है। तो गाइस ये था मेरा आज का ब्लॉग। आई होप कि आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो ज़रूर से लाइक करिएगा और मैं फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।